Good morning students, BSc second year online classes में हम पढ़ रहे थे। सबसे पहले यूनिट नंबर थर्ड में पढ़ा था अपन ने द्विविभाजन विधि बाइसेक्शन मेथड। सेकंड नंबर पढ़ा था आपने मिथ्या स्थिति विधि रेगुला फॉल्सी मेथड। नंबर तीन पढ़ा था आपने इटरेशन मेथड या फिर पुनरावर्ती विधि। नंबर चार पढ़ते हैं अपन Newton Raphson method. Newton Raphson विधि। Newton Raphson method. तो भी ये मेथड देखते हैं किस प्रकार है। माना माना कि एक समीकरण है हमारे पास एफ एक्स बराबर जीरो। आपको कोई भी समीकरण दी होगी एफ एक्स बराबर जीरो और उसको क्या निकालना है, हमें मूल निकालना है कि एक वास्तविक मूल के सन्निकटन मान एक्स नोट है, सन्निकटन मान तो एक्स नोट है तथा एक्चुअल जो सही मान होगा वो है एक्स नोट प्लस एच। तब F x naught plus H किसके बराबर होगा, जीरो के बराबर। भाई एक्स जो एक्स नोट क्या था वो एक सन्निकट मान था और एक्स नोट प्लस एच जो है वो वास्तविक मान संपूर्ण सही मान है, तो इसमें मान रखने पर क्या आएगा, जीरो। अब इसका टेलर प्रसार करते हैं। टेलर प्रसार करने पर F x naught plus H का, F x naught plus H का टेलर प्रसार किया तो F x naught plus H F dash x naught plus H square by two factorial F double dash x naught से लगाकर चलता जाएगा बराबर में जीरो। ठीक है, आपने दे दिया समीकरण नंबर एक, समीकरण नंबर दो। एफ एक्स प्लस एच बराबर जीरो था समीकरण नंबर एक से, ये हो गया जीरो। और एच जो है बहुत ही छोटा मान है तो एच स्क्वायर और एच स्क्वायर से आगे चलते जाएंगे वो मान सारे क्या होंगे, लगभग जीरो के बराबर। ठीक है, तो ये बचे आपके पास F x naught plus H F dash x naught plus ये सब क्या हो गए लगभग जीरो के बराबर। तो यहाँ से हमें एच का मान क्या मिला भाई, माइनस का F x naught upon F dash x naught. और इसे आप मान सकते हो माना H one, ठीक है, जहाँ भाई f dash x naught not equal to क्या होगा, ज़ीरो, क्योंकि ये ज़ीरो हो जाएगा तो सब कुछ इनफाइनाइट हो जाएगा। तो आपने इसका समीकरण नंबर दे दी समीकरण। अब यदि एक्स नोट में एच को जोड़ दिया जाए तो मूल जो है वो और भी सही प्राप्त होगा। तब यदि एक्स नोट में एच को जोड़ दिया जाए तब मूल सही प्राप्त होगा, अर्थात एक्स वन बराबर क्या आ जाएगा अभी, एक्स नोट प्लस एच, और एच क्या है, एच वन के बराबर है। तो एक्स वन का मान कितना आया, X naught minus H one की जगह f x naught upon f dash x naught, such that f x naught is not equal to zero, f dash x naught is not equal to zero. आपने इसको दे दिया समीकरण नंबर चार, समीकरण चार। उसके बाद हमारे पास क्या आएगा, चार अपन चलते जाएँगे चलते जाएँगे, एक्स नोट के स्थान पर यदि एक्स वन ले लिया तो मूल का सबसे अधिक बढ़िया मान कहाँ पे मिलेगा अपने पास, एक्स टू पे। जैसे अब यदि एक्स वन में एच जोड़ दिया जाए तो मूल और भी अच्छा प्राप्त होगा। और यहाँ पे देखो एच बराबर क्या है, माइनस का एफ एक्स वन, अगला एफ डैश एक्स वन, जो किसके बराबर मान लिया आपने, एच टू के बराबर मान लिया माना। और एक्स टू का मान क्या आएगा, एक्स वन में क्या जोड़ दिया आपने, एच टू, तो एक्स टू बराबर आ गया x one minus f x one upon f dash x one, जहाँ f dash x one is not equal to zero. इसी प्रकार चलते जाएँगे तो मानक क्या आएगा अपने पास, x n is equal to x sorry x n plus one is equal to x n minus f x n upon f dash x n, जहाँ f dash x n is not equal to zero. तो ये भाई Newton Raphson का फॉर्मूला आया। इस फॉर्मूले पे बेस्ड हमें क्या करने हैं, क्वेश्चंस करने हैं। ये अपने पास Newton Raphson फॉर्मूला, इस फॉर्मूले में वैल्यू रख के अपने क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। कोई भी आपको एक बीजीय समीकरण दी होगी, उसके वास्तविक मूल ज्ञात करने हैं, सन्निकट मान ज्ञात करना है। तो हम किस मेथड से करेंगे, न्यूटन Newton Raphson method से। और Newton Raphson method का फॉर्मूला क्या है, x n plus one is equal to x n minus f x n upon f dash x n. तो एक क्वेश्चन देखते हैं हम इसके ऊपर। एक क्वेश्चन है भाई, Newton Raphson विधि द्वारा समीकरण, आपको एक समीकरण दी हुई है x cube minus three x minus five is equal to zero का वास्तविक मूल चार दशमलव स्थान तक ज्ञात कीजिए। तो भी ज्ञात करना है इसका वास्तविक मूल। तो हमारे पास समीकरण दी हुई है क्या, एफ एक्स बराबर x cube minus three x minus five, और हमें निकालना है एफ डैश एक्स, इसका अवकलन कर दिया थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का थ्री। अच्छा, सबसे पहले हमें प्रारंभिक मान चाहिए कि हमें एक्स नोट का मान क्या होगा। जैसे अगर एन बराबर अगर आप वन रखते हो तो वन और वन क्या हो जाएगा टू, तो यहाँ पे एक्स वन का मान चाहिएगा। तो इसका मतलब एन बराबर आप जीरो रखते हैं तो एक्स वन यानी एक्स नोट, एक्स नोट का मान चाहिएगा। तो प्रारंभिक मान होगा क्या हमारे पास, तो भाई वही पहले करते आ रहे थे, कोई भी मान ले लो जिसपे एक पर तो नेगेटिव वैल्यू आनी चाहिए और एक पर पॉजिटिव, तो मूल जो होगा उन दोनों के बीच में होगा। जैसे माना एफ टू निकाल लिया मैंने, एफ टू निकाला टू की cube minus three into two minus five, two की क्यूब एट माइनस सिक्स और माइनस का फाइव, तो ये हो जाएगा अपने पास माइनस का थ्री। अच्छा, नेक्स्ट वैल्यू एफ थ्री पे निकाल लेते हैं, थ्री की cube minus three into three minus five, three की cube twenty seven minus nine minus five, ये हो गया हमारे पास कितना थर्टीन। तो भाई यहाँ नेगेटिव और यहाँ पॉजिटिव, इसका मतलब मूल इन दोनों के बीच में कहीं ना कहीं उपस्थित होगा। फिर नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ जा रहा है तो बीच में जीरो तो आएगा, इस समीकरण का हल जो होगा वो जीरो के बराबर ही तो लेके आना है, तो कहीं ना कहीं इन दोनों के बीच में इसका मूल उपस्थित होगा। तो सबसे पहले फर्स्ट इटरेशन देखते हैं, प्रथम सन्निकटन। तो भाई प्रथम सन्निकटन मान एन बराबर तो आपने जीरो रख लिया, तो एक्स नोट का मान कितना है टू, और Newton Raphson फॉर्मूला क्या था, x n plus one is equal to x n minus f x n upon f dash x n, ठीक है, where f dash x n is not equal to zero. <clears throat> N बराबर जीरो रखा तो अपने पास क्या आया x one, x zero minus f x zero upon f dash x zero.
तो भाई x one as it is, x zero का मान क्या है हमारे पास, एक्स जीरो का मान है two minus f x zero, तो एफ एक्स ज़ीरो का मान निकालेंगे। एफ एक्स ज़ीरो का मतलब आप लिख सकते हो f two upon f dash two, तो इन दोनों में मान रख देंगे two minus f two, f two का मतलब ये हो गया टू की cube minus three into two और माइनस का फाइव, ये हो गया भाई थ्री इंटू टू का स्क्वायर माइनस का थ्री, टू माइनस ये ऊपर का मान तो अपने पास अभी पीछे आया था कितना, एफ टू की value minus three upon two की स्क्वायर फोर थ्री जो twelve minus three nine, two plus one upon three, x one की वैल्यू आई हमारे पास two point three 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 three, इस तरीके से चलता जाएगा। तो एक्स वन की वैल्यू हमारे पास ये आ गई। नेक्स्ट जो है द्वितीय सन्निकटन मान। अच्छा, द्वितीय सन्निकटन से पहले हम जो है एक्स एन को कुछ सोल्व कर लेते हैं, एक्स एन प्लस वन को। भाई एक्स एन प्लस वन क्या था हमारे पास, एक्स एन माइनस ये हो जाएगा f x n upon f dash x n. तो इसको सोल्व करते हैं थोड़ा सा, x n as it is minus f x n की वैल्यू क्या थी, x n cube minus three x n और माइनस का फाइव, ऐसा ही था, हम्म, upon three x n square minus का थ्री। थोड़ा सा एलसीएम ले लिया आपने तो ये हो जाएगा three x n cube minus three x n minus x n cube और minus minus plus three x n और माइनस माइनस प्लस, और ये हो गया भाई three x n square minus three. तो ये माइनस और प्लस कैंसिल हुआ हमारे पास, तो क्या बचेगा भाई एक्स एन प्लस वन बराबर three x n cube minus x n cube two x n cube plus five upon three x n square minus three. तो एक्स एन प्लस वन का मान यहाँ से आ गया। तो अब द्वितीय सन्निकटन मान निकाल लेते हैं अपन। भाई देखो एक्स एन का मान कितना आ गया हमारे पास, ये द्वितीय सन्निकटन यहाँ नहीं निकाल के हमने पहले सबसे पहले सोल्व किया था एक्स एन प्लस वन को सोल्व करने के बाद एक्स एन का मान आ गया two x n cube plus five upon three x n square minus three.
द्वितीय सन्निकटन है कि एन बराबर आपने क्या रख लिया? वन, और एक्स वन बराबर आपके पास अभी अभी कितना आया था? Two point three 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 three. X two is equal to two x one square, sorry x one cube plus five upon three x one square minus three. तो टू एज इट इज और एक्स वन की value two point three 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 का whole cube plus five upon three into two point three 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 का होल स्क्वायर माइनस का थ्री।
एक्स टू की वैल्यू हमारे पास आएगी कितनी? Two point two eight zero five. तृतीय सन्निकटन मान निकालेंगे। तृतीय सन्निकट मान है अपने पास एन इज इक्वल टू रखेंगे टू और एक्स टू का मान कितना था? Two point two eight zero five. X three is equal to two x two cube plus five upon three x two square minus three. Two x two cube, x two cube मतलब two point two eight zero five की cube plus five upon three into two point two eight zero five का whole square minus three. X three की वैल्यू आप कैलकुलेटर से सोल्व करेंगे तो हमें मिलेगी two point two seven nine zero. X three की आ गई। चतुर्थ सन्निकटन मान निकालेंगे। N is equal to three और एक्स थ्री की वैल्यू कितनी है? Two point two seven nine zero. X four is equal to two x cube का whole cube plus five upon three x three का whole square minus three two two point two seven nine zero का whole cube minus five sorry plus five upon three into two point two seven nine zero का whole square minus three. X four की वैल्यू हमारे पास आई two point two seven nine zero. तो आप अगर आगे वैल्यू निकालते जाओगे तो एक्स थ्री और एक्स फोर क्या है दोनों सेम, अगर आगे निकालते जाओगे तो यही मान आएगा। तो स्पष्ट है कि एक्स थ्री बराबर एक्स फोर तब दिए गए समीकरण का वास्तविक मूल x बराबर two point two seven nine zero है। तो ये क्या निकल जाएगा, इसका वास्तविक मूल निकल जाएगा। तो इस प्रकार से क्वेश्चन सोल्व करने हैं इसी मेथड के ऊपर। Newton Raphson method का एक फॉर्मूला है, उस मेथड के ऊपर हमें क्वेश्चन सोल्व करने हैं। Thank you guys.